हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit Guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ इंटरडे टिप्स एंड रिकमेंडेशन के साथ दोस्तों आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों डेली बेसिस के तरह आज भी दो बेहतरीन स्टॉक लेके आया हूं जो कल इंट्राडे में आपको जोरदार परफॉर्मेंस देने वाले। प्रॉपर टेक्निकल एनालिसिस के थ्रू ये दोनों ही स्टॉक आप लोगों को अपडेट किए जा रहे हैं। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए एक नॉलेजेबल और एक एजुकेशन पर्पज से भी होने वाला है। और साथ में जो कल दो स्टॉक दिए थे जिनका आज इंट्राडे में कैसा परफॉर्मेंस रहा है वो भी हम आपको बताने वाले हैं। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आज मार्केट अपडेट बता देता हूं। तो आप देख सकते हो मार्केट में आज भी बहुत अच्छी रौनक देखने को मिली और लगभग 17,500 के आसपास मार्केट क्लोज हुआ। बत्तीस स्टॉक ऐसे थे जो पॉजिटिव थे, 18 स्टॉक नेगेटिव देखने को मिले, जिसमें से टॉप गेनर चेक कर सकते हो और साथ में टॉप लूजर भी देख के चल सकते हो। ठीक है, तो इन्हीं में से दो बेहतरीन स्टॉक है जो कल हमें जोरदार परफॉर्मेंस देने वाले हैं इंट्राडे मार्केट में। तो चलिए जो फर्स्ट स्टॉक है सबसे पहले उसको देख लेते हैं जो कि हमारा पास्ट परफॉर्मेंस का है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो हमारा फर्स्ट स्टॉक था वो था दीपक नाइट्राइट, जिसे हमने बाय करने की बोला था दोस्तों बाईस सौ बयालीस से बाईस सौ अट्ठावन का टारगेट दिया था। ठीक है, तो ये ओपन हुआ बाईस सौ इकतीस, हाई लगाया बाईस सौ छियालीस और आके लो लगाया बाईस सौ ग्यारह का। ऑलमोस्ट देखा जाए तो हमारा जो 10 पॉइंट का एसएल था वो हिट हो गया। ठीक है, कहीं पर हमें छोटी सी प्रॉब्लम देखने को मिली, वो हमने काफ़ी अच्छी तरीके से सुधार लिया है। तो इसमें हमारा एस एल हिट हुआ, इसमें लॉस हुआ। चलिए सेकंड स्टॉक को देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सीमेंस लिमिटेड, जिसे भी हमने बाय करने का बोला था, जिसे हमने दोस्तों तेईस सौ बीस से बाय करने का बोला था और लगभग दोस्तों अगर हम देखें तो 2335 का टारगेट दिया था, जो तो हमारा 15 पॉइंट का। और आप देख सकते हो ओपन हुआ तेईस सौ उन्नीस रुपये पचपन पैसे और हाई लगाया तेईस सौ सत्तावन रुपये पच्चीस पैसे। मतलब जो हमारा टारगेट था वो इसने ईजिली तरीके से डन करके दिया है। तो एक स्टॉक में एस एल हिट हुआ, एक स्टॉक में हमारा टारगेट डन हुआ। ठीक है, अब इसी अकॉर्डिंग दो बेहतरीन स्टॉक है जो आपको कल के लिए प्रोवाइड किए जा रहे हैं। देखिए हमारे लेवल चले ना चले आप उनको प्रॉपर फॉलो मत करो, लेकिन दोस्तों जो हम टेक्निकल एनालिसिस करके आपको बता रहे हैं अगर आप उसको सही ढंग से फॉलो कर लोगे तो आपको जो आप INTRADAY trading करते हो ना उसमें आपको काफ़ी अच्छी दोस्तों जो स्किल है वो मजबूत होते देखने को मिलेगी। ठीक है, तो इस चीज़ को बहुत अच्छे तरीके से फॉलो करिए। अब चलिए कल के लिए जो फर्स्ट स्टॉक है पहले उसको देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो फर्स्ट स्टॉक है वो है टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट लिमिटेड। ठीक है, लगभग तीन परसेंट की तेजी के साथ ये बेहतरीन स्टॉक आज सात सौ पैंसठ रुपये पचास पैसे पे क्लोज हुआ। इसका प्रीवियस क्लोज था सात सौ तिरतालीस रुपये बीस पैसे, स्टॉक ओपन हुआ सात सौ पचास रुपये, गैप अप ओपनिंग लिया, हाई लगा सात सौ बयासी रुपये पचहत्तर पैसे और लो लगा सात सौ उनचास रुपये। उसके साथ ही अगर आप देखेंगे तो तिरासी लाख अट्ठाईस हज़ार क्वान्टिटी का पर वॉल्यूम भी हमें देखने को मिला है। मतलब टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट लिमिटेड का परफॉर्मेंस तो आज इंट्राडे में जोरदार देखने को मिला है। अब इसके टेक्निकल चार्ट पे चलते हैं, कल के लिए क्या मूवमेंट मिलेगा ये देख लेते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो टाटा कंज्यूमर का मैंने चार्ट पैटर्न आप लोगों के सामने ओपन किया है और आवरली कैंडल लगा हुआ है, क्योंकि आवरली कैंडल पे दोस्तों दो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट देखने को मिले हैं। एक लगभग ये वाला जो है सात सौ चालीस रुपये का, ठीक है, सपोर्ट लेवल, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर सपोर्ट लिया है, यहाँ पर काफ़ी बार टाइम बिताया है, यहाँ पर भी टाइम बिताया और यहाँ पर भी टाइम बिता के ब्रेकआउट दिया। ऊपरी लेवल पे सात सौ साठ का आप देख सकते हो ये रिजेक्शन पॉइंट, ठीक है, रिजेक्शन पॉइंट, सपोर्ट पॉइंट और ये सपोर्ट पॉइंट, ठीक है। और सबसे बढ़िया बात यह है दोस्तों कि स्टॉक ने एकदम हायर देन लेवल भी छुआ है, आप देख सकते हो ये जो दो पॉइंट थे वो वाले, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे बढ़िया बात ये देखने को मिल रहा है दोस्तों कि स्टॉक एक कंफर्टेबल जोन में ही अभी क्या हुआ है, क्लोज हुआ है। अगर वो गिरावट को दोस्तों सात सौ साठ रुपये के नीचे क्लोज करता ना तो थोड़ी इसको फिर से रिवर्सल देने में प्रॉब्लम होती, क्योंकि आप देख सकते हो कि स्टॉक है ना जैसे नीचे आया है सात सौ साठ रुपये के, ठीक है, एक सिंगल कैंडल में, तो वो नीचे ही रहा, ठीक है। नीचे रहने के बाद फिर बड़ा सा गैप ओपनिंग लिया, फिर टाइम बिताया, फिर इस लेवल पे नीचे आया, फिर भी वो नीचे रहा। और नीचे रहने के बाद देखिए वो कितने दिन नीचे रहा, तेईस हो गया, बीच में और भी डेट है, ठीक है, इक्कीस, तेईस, पच्चीस, उनतीस, ये देखिए। उसके बाद जाके आज स्टॉक ने क्या किया, तीस तारीख को एक अच्छा खासा ब्रेकआउट दिया, उसके बाद वो ऊपर ही घूमते रहा। अगर वो नीचे आ जाता ना तो फिर ये प्रॉब्लम हमें देखने को मिलती। अगर वो ऊपर रहता है ना स्टॉक तो वो काफ़ी अच्छे कंफर्टेबल जोन में रहता है, क्योंकि यहाँ पर जैसे ही उसने उन, उन सात सौ साठ रुपये का लेवल ब्रेकआउट दिया, ऊपर गया, फिर यहाँ पर ऊपर गया, तो मोमेंटम दोस्तों सात सौ साठ रुपये के लेवल से ही अच्छा खासा बने, बनते देखने को मिलता है टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट लिमिटेड में। तो इसको बाय करके चलेंगे कल के लिए, क्या है लेवल वो देख लेते हैं। तो दोस्तों प्रॉपर तरीके से लेवल्स को नोट करिएगा। अगर कल की डेट में हमें ये स्टॉक एक हाई लेवल के ऊपर ही मिलता है तो थोड़े लिए हमारे लिए और अच्छा रहेगा। अगर ये गैप डाउन ओपनिंग या गैप अप ओपनिंग भी लेता है तो हमें ट्रेडिंग करने का मौका मिलेगा दोस्तों। कहाँ पर, लगभग दोस्तों सात सौ अस्सी रुपये के आसपास से ये लेवल पे हम बढ़िया से ट्रेडिंग करेंगे, लेवल पोजीशन बनाएंगे और लगभग टारगेट की अगर मैं बात करता हूँ तो सात सौ पंचानवे का टारगेट लेंगे, जो होगा पंद्रह पॉइंट का, ठीक है। टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट में ये पोजीशन नोट करिएगा। उसके साथ ही एसएल अपडेट करता हूँ। एक ये इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है वो आपको अपडेट कर रहा हूँ। ये हमारा Profit Guru F and call का Telegram channel है दोस्तों, ठीक है, जहाँ पर देखिए डेली बेसिस पे से बेहतरीन ऑप्शन के कॉल देते हैं। आज भी नौकरी का कॉल बाय करवाया था पैंतालीस सौ का, जिसमें हमने पाँच से सात पॉइंट का टारगेट दिया था और आराम से अच्छा खासा हमारा टारगेट डन हुआ। आप जाके खुद चेक करिए, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन मिलेगा। तो देखिए डेली बेसिस पे से एक या दो Bank Nifty या स्टॉक ऑप्शन के लेवल देते हैं, जहां पर आप ट्रेडिंग करके पैसा कमा सको। साथ में देखिए कॉन्टैक्ट नंबर, टेलीग्राम आईडी, नीचे कमेंट बॉक्स ओपन है, ठीक है। आप लोगों के लिए यहाँ पर हेल्प सेंटर ओपन है, फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई भी चार्ज नहीं लिया जाएगा। अब यहाँ पर कैसी हेल्प की जाएगी आप लोगों के लिए, आप स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कुछ भी चीज़ें पूछते हो, ठीक है, टेक्निकल फंडामेंटल पोजीशन से रिलेटेड, ठीक है, कोई कॉल बाय किया है, कॉल कोई पुट बाय किया है, किसी गलत से स्टॉक में एंट्री ले ली, कुछ भी अगर चीज़ें आपको पूछना है तो आप कांटेक्ट करिए यहाँ पर नंबर पे, व्हाट्सअप नंबर है, टेलीग्राम आईडी है, ठीक है, इस पे मैसेज कर सकते हो। प्रॉपर से आपको क्या दिया जाएगा दोस्तों, रिप्लाई दिया जाएगा सही ढंग से, और इसका कोई भी आपसे चार्ज नहीं लिया जाएगा, ठीक है। तो आप लोगों के लिए दो दो बड़ी अपॉर्चुनिटी है, एक तो ये हेल्प सेंटर, साथ में एक कॉल, जहाँ पर आप दोस्तों आराम से अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो और अच्छी खासी नॉलेज अर्न कर सकते हो। तो इस Telegram channel में जरूर ज्वाइन है, ये लिंक इसका नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये अपॉर्चुनिटी को गेन करिए दोनों हाथों से, ठीक है। चलिए हम एसएल जान लेते हैं क्या है। तो दोस्तों हम इसको अगर 780 से बाय कर रहे हैं, ठीक है, तो लगभग 770 मतलब 10 पॉइंट का एसएल लेंगे और 15 पॉइंट का हमारा टारगेट रहने वाला है। अब चलते हैं सेकंड स्टॉक के ऊपर। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा सेकंड स्टॉक आप देख सकते हो वो है एफलेट इंडिया का। एफलेट इंडिया की अगर मैं बात करता हूँ तो आज डेढ़ परसेंट की तेज़ी देखने को मिली स्टॉक में और बारह सौ अड़तालीस रुपये पे क्लोज हुआ। प्रीवियस क्लोज था बारह सौ उनतीस रुपये तीस पैसे, स्टॉक ओपन हुआ बारह सौ छत्तीस रुपये, हाई लगाया बारह सौ बासठ रुपये और लो लगाया बारह सौ इकतीस रुपये दस पैसे। देखा जाए तो बहुत अच्छा मूवमेंट देखने को मिला स्टॉक में। साथ में अगर आप देखेंगे वॉल्यूम तो लगभग ऑलमोस्ट तीन लाख क्वांटिटी का वॉल्यूम भी हमें देखने को मिला है। मतलब परफॉर्मेंस अगर देखा जाए एफलेट इंडिया का, इंट्राडे में परफॉर्मेंस तो अच्छा रहा है। अब कल के लिए क्या सिग्नल प्रोवाइड करता है अपने टेक्निकल चार्ट पे वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों एफलेट का चार्ट पैटर्न ओपन किया, इसमें भी आवरली चार्ट लगा हुआ है। अब देखिए यहाँ पर भी सबसे बेहतरीन पॉइंट, सबसे मिड पॉइंट बारह सौ चालीस रुपये के आसपास का है। आप देख सकते हो कितना इंपॉर्टेंट हमारे साथ देखने को मिला है। साथ में नीचे का पॉइंट सपोर्ट लेवल बारह सौ रुपये का आप देख सकते हो। जैसे सपोर्ट सपोर्ट, ये देखिए टाइम बिताया सपोर्ट, ठीक है। यहाँ पर देखिए रिजेक्शन, कितना ज़्यादा टाइम बिताया, रिजेक्शन बनाया, ऊपर जा ही नहीं पा रहा था उस लेवल के, ठीक है, जा रहा था लेकिन सस्टेन करके नीचे आ रहा था, ये देखिए। और आज के डेट में जब ये बारह सौ बीस रुपये के लेवल के ऊपर गया तो एक अच्छा खासा ब्रेकआउट दिया। आप देखिए ब्रेकआउट देने के बाद दोस्तों जब इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो था बारह सौ साठ का, उसको टेस्ट करना था, उसने बारह सौ साठ रुपये के लेवल को टेस्ट किया और उसके बाद से वो नीचे आ गए। क्यों? क्योंकि आप यहाँ पर भी अगर देखेंगे तो बारह सौ साठ रुपये के लेवल को जैसे ने टेस्ट किया तो उसके नीचे ही ये घूमते रहा, ठीक है। और ये यहाँ पर भी टेस्टिंग करने के बाद वो घूमते रहा। अब यहाँ पर फॉल आया तो क्या हम एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं कि यहाँ पर भी फॉल आएगा? क्योंकि मोमेंटम दोस्तों ऐसा ही कुछ दिख रहा है। देखिए कितना टाइम बिताया, अब आवरली कैंडल है तो आप कैंडल गिन सकते हो दोस्तों। ये देखिए पूरा क्लियर कर दिया, थोड़ा सा जूम है, कितना ज़्यादा उसने बारह सौ साठ रुपये के लेवल को टेस्ट किया, उसके नीचे ही घूम रहा, ठीक है। यहाँ पर भी देखिए एक कैंडल में उसने उसको टेस्ट किया और उसके नीचे ही वो घूमते रहा। मतलब दोस्तों जो ट्रेडर्स रहते हैं इंट्राडे ट्रेडर्स, वो पहचान जाते हैं स्टॉक को कि बारह सौ साठ रुपये का लेवल टेस्ट किया है तो अब ये नीचे ही घूमेगा, चलो ठीक है शॉर्ट करते हैं। तो क्यों ना हम इसको शॉर्ट करके चलें कल की डेट में, तो मोमेंटम हमें आराम से इसमें देखने को मिलेगा। तो चलिए जो लेवल से वो अपडेट कर देता हूँ।
तो प्रॉपर तरीके से लेवल्स को नोट करिएगा। अब देखिए कल की डेट में अगर हमें यह स्टॉक दोस्तों बारह सौ चालीस रुपये पे मिलता है तो हम शॉर्ट करेंगे, ठीक है, लगभग 1230 का टारगेट लगाएंगे और एसएल लगा के चलेंगे दोस्तों हम लगभग यहाँ पर बारह सौ पैंतालीस रुपये का, जो होगा पाँच पॉइंट का दस पॉइंट का टारगेट होगा, ठीक है। तो एफिलेट को शॉर्ट करना है, टाटा कंज्यूमर को बाय करना है। अब देखिए हमने जो टारगेट दिए हैं, जो एसएल दिए, आप उनका प्रॉपर वेट ना करें। आपको अगर दो पॉइंट का यहाँ पर प्रॉफिट दिख रहा है, तीन पॉइंट का दिख रहा है, दस पॉइंट का दिख रहा है या पचास पॉइंट का प्रॉफिट दिख रहा है तो आप बुक करके चलिए, ठीक है। सेम कंडीशन लॉस के जो एसएल है उसके साथ भी यूज़ करिए, ठीक है। इससे क्या होगा, आप हर पोजीशन पे अच्छा खासा प्रॉफिट निकाल सकोगे, ठीक है। तो एफिलेट इंडिया और टाटा कंज्यूमर ये दो बेहतरीन हमारी टिप्स है। आपकी रिसर्च एनालिसिस क्या बोलती है आप उस अकॉर्डिंग भी ट्रेडिंग करिए। हमने हमारी रिसर्च एनालिसिस शेयर कर दी। आपके जो भी फाइनेंशियल एडवाइजर या ब्रोकर है आप उनसे भी बढ़िया से कंसल्ट करके देन इसमें पोजीशन बना के फिर काम कर सकते हो, ठीक है। तो ये था बेहतरीन अपडेट। ये अपडेट अगर आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार का बेहतरीन अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।